साथ बातचीत करने के लिए ऊर्जा मंत्री AK Sharma जी मौजूद हैं। सर, आज आपने विद्युत परिवार आपके द्वार के तहत जो है निरीक्षण किया, लोगों से वार्ता की, क्या कुछ फीडबैक देखने को मिला है?
उपभोक्ताओं की विद्युत संबंधी शिकायतें दूर करने के लिए और लोगों को पर्याप्त और निर्बाध बिजली देने के लिए हमारा विभाग और हम सब हमेशा तत्पर हैं, हमेशा प्रयासरत हैं। उसी प्रयास के तहत हमारा पूरा जो विद्युत परिवार है, ऊर्जा परिवार है, हम लोगों ने ऐसा निर्णय लिया कि क्यों ना हम नागरिकों के पास, क्यों ना हम अपने उपभोक्ताओं के पास जा कर के उनकी भावनाएँ समझने का, उनकी समस्याएँ समझने का प्रयास करें। आज उतरेटिया सब स्टेशन के क्षेत्र में गया था, सब स्टेशन की भी हमने मुलाकात लिया, वहाँ के व्यवस्थाओं को भी देखा, वहाँ की व्यवस्थाएँ में क्या अपग्रेड करने जैसा है, क्या सुधारने जैसा है, उसकी भी हमने सूचनाएँ दिया। और साथ ही हम घरेलू कस्टमर से भी मिले, वाणिज्यिक कस्टमर से भी मिले, जो दुकानदार हैं उनको भी मिले, घरेलू लोगों से भी मिले और जन सामान्य को मिल कर के वहाँ हमने बातचीत किया। सामान्य रूप से विद्युत आपूर्ति और विद्युत सेवा को लेकर के लोगों ने संतोष व्यक्त किया, लेकिन साथ ही मैं उस क्षेत्र से आई हुई, हमारे पास जो वेबसाइट पे आई थी, ईमेल पे आई थी, Twitter से प्राप्त हुई थी, टेलीफोन से प्राप्त हुई थी, माननीय मुख्यमंत्री जी के पोर्टल पे प्राप्त हुई थी, से प्राप्त हुई थी, ऐसी कुछ शिकायतों को मैं प्रिंट करके ले भी गया था कंप्यूटर से निकाल करके। उनमें से दस शिकायतें हमने अपने हाथ पर लेकर के और कुछ लोगों से बातचीत भी किया हमने। किसी की बिलिंग की समस्या थी तो किसी का लोड बढ़ाने की समस्या थी, किसी का वोल्टेज की समस्या थी। इन कई समस्याओं में से ज़्यादातर का निपटारा हो चुका है। कुछ जो बची हैं मैं स्थानिक अधिकारियों को दे करके आया। तो इस प्रकार हम प्रयास कर रहे हैं कि हम उपभोक्ता से सीधे जुड़े रहें, अब हो जाएँगे।
लगातार आप प्रयास रहते हैं विद्युत विभाग को बेहतर करने के लिए, लेकिन अभी भी लोगों को कनेक्शन के लिए कहीं ना कहीं भटकना पड़ रहा है। ऑनलाइन आवेदन करने के बाद जो उपकेंद्र के अधिकारी होते हैं उन्हें कई बार चक्कर कटा, इसको लेकर के क्या कवायद की जा रही है?
इसको लेकर के हम सब बहुत चिंतित और सतर्क हैं। आपने शायद परसों देखा होगा, परसों हम लोगों ने एक, एक अनाउंसमेंट किया है जिसमें कहा गया है कि 40 मीटर के अंदर जो उपभोक्ता हैं उन्हें एक भी पैसा विभाग को देना नहीं है। अगर आपसे कोई पैसा मांगता है तो आप विभाग को सूचित करें। आपसे सिर्फ मीटर का पैसा लिया जाएगा और वो जो केबल होती है जो जोड़ने के लिए, कनेक्शन के लिए, वो आपसे, आपसे अपेक्षित है कि आप स्वयं ला करके दे दें। अगर आप स्वयं ला करके नहीं देते हैं तो उस केबल का खर्च और मीटर का खर्च आपको अगली बिल में आ, वो वसूल, अगले बिल से शुरू करके उसको वसूल कर लिया जाएगा। कनेक्शन देना विद्युत विभाग का प्राथमिक कार्य है। जब तक आप कनेक्शन नहीं देंगे तब तक वो उपभोक्ता बिल आपको नहीं दे पाएगा, बिल नहीं देगा तो आपका खर्च नहीं चल पाएगा, खर्च नहीं चलेगा तो विद्युत व्यवस्था चलाने में मुश्किल होगी। तो ये सारी बातें संज्ञान में होनी चाहिए। और विद्युत कर्मियों से मेरा निवेदन है कि वो कनेक्शन देने या या लोड बढ़ाने के जो जो मामले हैं उनका तत्कालिक निराकरण करें।
सर, महिला आरक्षण बिल पास हो गया, आज दिल्ली में प्रधानमंत्री जी का भव्य स्वागत किया गया, इसे आप किस तरह से देख रहे हैं?
माननीय प्रधानमंत्री जी का मैं स्वयं भी बहुत बहुत अभिनंदन करता हूँ, बहुत बहुत बधाई देता हूँ कि उन्होंने देश को एक नई ऊर्जा नारी शक्ति के रूप में दिया है। नारी शक्ति को भी मैं अभिनंदन देता हूँ, धन्यवाद देता हूँ, बधाई देता हूँ। और मैं मानता हूँ कि समाज की, देश की ये आधी शक्ति जो आज राजनीतिक क्षेत्र में उनका उतना प्रतिनिधित्व नहीं हो पा रहा था, जब वो राजनीतिक क्षेत्र से जुड़ेगी तो हमारे राजनीति को एक नई दिशा मिलेगी, एक नई परिपक्वता मिलेगी, एक नई पवित्रता मिलेगी। धन्यवाद।
ये हमारे साथ बातचीत करने के लिए ऊर्जा मंत्री AK Sharma थे, जो लगातार विद्युत व्यवस्था को बेहतर करने के लिए लोगों के द्वार जा रहे हैं, उनसे वार्ता कर रहे हैं। Bharat Samachar से अभिषेक कुमार यादव।